Good morning students मैं आपको नरेशन पढ़ा रही थी direct और Indirect स्पीच इसमें देखिए टाइम और प्लेस में होने वाले परिवर्तन। रिपोर्टिंग वर्ब के पास्ट टेंस में होने पर रिपोर्टिंग रिपोर्टेड क्लॉज में दिए गए टाइम और प्लेस को दर्शाने वाले शब्दों में ये परिवर्तन होते हैं। दिस का दैट हो जाता है दीस का those here का there now का then ago before thus so come go ये बहुत ध्यान रखने वाली बात है। इसमें देखिए, और भी चेंजेस इसमें लिखे हुए हैं। Direct स्पीच में हैंड्स का देंस हो जाता है। Hither thither today that day today का बहुत यूज़ आता है टुडे का that day हो जाएगा टुमारो का the next day yesterday का the previous day आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। रूल वन में जब कम के बाद कोई समीपता दिखाने वाला शब्द आता है, जैसे कम को गो में बदल दिया जाता है, जैसे she said they are coming here अब यहाँ पर क्या है? Come. She said that they were going there अब वो आ रहे हैं, अब यहाँ पर क्या बोलेंगे? She said कि वो जा रहे हैं Indirect में। This now here किसी ऐसी वस्तु, समय तथा स्थान की ओर संकेत करते हैं, जब कोई तो बात करते समय स्पीकर के सामने हो तो Indirect स्पीच बनाते समय इसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। Sheetal said to him this is my car अब वो कार उसके सामने ही है। Sheetal told him that this was her car इसमें केवल प्रेजेंट का पास्ट में चेंज हुआ है, बाकी सेम है। दिस का दिस ही रहा। क्यों रहा दिस का दिस? क्योंकि वो चीज़ उसके सामने ही है, शीतल उसी के बारे में बात कर रही है। इंटरोगेटिव सेंटेंस में होने वाले परिवर्तन कौन से होते हैं? रिपोर्टेड क्लोज में एक्सिलरी वर्ब्स में is am are was were do does did will can could may might ये मॉडल्स हैं एक्सिलरी वर्ब्स हैं। इससे प्रारंभ होते हैं कोई भी वर्ड्स तो इसमें ये नियम होते हैं, जैसे से या सेट टू होता है तो आस्क के आस्क्ड में बदल जाता है। इंक्वायर इंक्वायर्ड या इंटरोगेट इंटरोगेटेड का भी प्रयोग किया जाता है। कंजक्शन that का प्रयोग नहीं किया जाता है, बल्कि इफ़ या वेदर का प्रयोग किया जाएगा। कब? जब ये एक्सिलरी वर्ब्स होंगी। सेंटेंस के लास्ट में क्वेश्चन मार्क होने पर फुल स्टॉप का यूज़ करेंगे। क्वेश्चन मार्क हट जाता है, फुल स्टॉप का यूज़ करते हैं। Neelu said am I a good employee Neelu अब सेड की जगह आस्क्ड आ गया। Asked if she was a good employee. Arvind said to me have you got married Arvind asked me if I had got married यहाँ पर ये चेंजेस क्यों हो रहे हैं? यहाँ पर मैंने आपको बताया एक्सिलरी वर्ब्स होने के कारण यहाँ पर ये चेंजेस हो रहे हैं।
My friend said to me can you come with me अब can auxiliary verbs है वर्ब है। My friend asked me अब सेड टू की जगह आस्क्ड हो जाएगा। Whether I could come with him इसके और भी रूल्स हैं। इसमें देखिए। Question mark what why where who when which यदि प्रारंभ हो तो इन इन चीज़ों का यूज़ करेंगे। आस्क का आस्क्ड में बदल देते हैं। सेट टू ये तो पता ही है, आस्क और आस्क्ड में बदल देते हैं। कभी कभी आस्क या आस्क्ड के स्थान पर इंक्वायर या इंक्वायर्ड या इंटरोगेट इंटरोगेटेड का यूज़ किया जाता है। दैट के स्थान पर ए फॉर वेदर का यूज़ नहीं किया जाएगा। Direct स्पीच में क्वेश्चन क्वेश्चन वर्ड का ही यूज़ किया जाएगा और उसके बाद सब्जेक्ट लिखा जाएगा। रिपोर्टेड क्लॉज को इंटरोगेटिव सेंटेंस से उसके असर्टिव सेंटेंस में बदल देते हैं। वाक्य के अंत में क्वेश्चन मार्क के स्थान पर फुल स्टॉप का यूज़ किया जाता है। ये बात तो हमेशा याद रखना, जब Direct स्पीच में क्वेश्चन मार्क होता है तो Indirect में फुल स्टॉप में यूज़ होता है वो। He said where are you going today अब यहाँ पे क्या है, क्वेश्चन पूछ रहे हैं। अब यहाँ पे वेयर का वेयर ही आएगा। He asked where we were going that day. Today का that day होता है, मैंने आपको यहाँ बताया था। She said to me why have you beaten him अब यहाँ पे वाई का वाई ही है। Why I had beaten him यहाँ पर सब्जेक्ट सेम ही है। यू का आई हो जाता है। रश्मि सेड प्रोनाउन में होने वाले चेंजेस में मैंने आपको बताया था कि यू का आई हो जाता है। Rashmi said who is the boss here Rashmi Rashmi asked अब यहाँ पे क्या है? सेड का आस्क्ड हो गया। Who was the boss here केवल प्रेजेंट का पास्ट में चेंज किया जाता है। इसके आगे हम कल पढ़ते हैं। Okay thank you.